दोस्तों, बॉलीवुड एक्टर Ranbir Kapoor और alia bhatt की गिनती फिल्म इंडस्ट्रीज के हिट और क्यूट कपल की लिस्ट में होती है। फैंस उनकी जोड़ी को काफी पसंद करते हैं। ऑन स्क्रीन हो या ऑफ स्क्रीन, आलिया और रणबीर की केमिस्ट्री हमेशा पसंद की जाती है। alia bhatt और Ranbir Kapoor कुछ सालों तक डेटिंग के बाद 14 अप्रैल 2022 को शादी के बंधन में बंध गए। उनकी शादी काफी चर्चा में रही थी। दोस्तों, शादी के बाद ये कपल अपने प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ अपनी शादीशुदा जिंदगी को भी अच्छे से मैनेज कर रहा है। और इसी बीच रणबीर ने अपने हालिया इंटरव्यू में अपनी शादीशुदा जिंदगी के बारे में बात की। दोस्तों, रणबीर ने कहा कि शादी के बाद हर जोड़ी की तरह उन्हें भी कुछ चीजों में समझौता करना पड़ा है। शादी में आपसी खुशी के लिए समझौता जरूरी है। Ranbir Kapoor हाल ही में निखिल कामत के पॉडकास्ट का हिस्सा बने थे और इसी बीच एक्टर ने अपनी शादीशुदा जिंदगी के बारे में खुलकर बात की। दोस्तों, उन्होंने कहा, शादी के बाद कई चीजें बदलनी पड़ती है और तुम्हें अपना व्यक्तित्व भी छोड़ना पड़ता है। आलिया और मैं एक दूसरे के साथ तालमेल बिठा रही है ताकि हम एक दूसरे के साथ रहने में पूरी तरह सक्षम हो सके। वैवाहिक जीवन में टिके रहने के लिए आपको कुछ कुछ समायोजित करना होगा। आलिया भी ऐसा ही कर रही है। किसी भी शादी में आपसी खुशी के लिए समझौता बहुत जरूरी है। दोस्तों, alia bhatt और Ranbir Kapoor की एक बेटी है जिसका नाम उन्होंने Raha Kapoor रखा है। राहा अपने पिता रणबीर के बेहद ही करीब है। कई मौके पर रणबीर को यह कहते हुए भी सुना गया कि वो अपनी बेटी से बहुत प्यार करते हैं। जब भी रणबीर को अपने काम से समय मिलता है तो वह राहा के साथ समय बिताना भी पसंद करते हैं। दोस्तों, प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो रणबीर की फिल्म एनिमल साल 2023 में रिलीज हुई थी, जो सुपरहिट रही थी। संदीप रेड्डी वांगा द्वारा निर्देशित फिल्म एनिमल में रणबीर की एक्टिंग की काफी तारीफ हुई थी। अब फैंस इनके दूसरे पार्ट एनिमल पार्क का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आप भी रणबीर आलिया के फैन हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करके comment करें।